हलो फ्रेंग्स, वेलकम एज जैपुर दापिंग सिटी चैनल दोस्तों, आज की वीडियो में जो नाश्टा मैं आपको बताने जा रही हूँ वो बनाने में सूपर इजी और खाने में इतना चटपटा और इतना डिलिशिज है ये वीडियो में देखने पर ही आपका मन करने लगेगा इसको अभी बनाने और खानेगा इसे बनाने के लिए हमें जिन जिन चीजों की ज़रुरत है वो है एक कप सूजी, दो कप पानी, दो आलू उबाल कर कद्दू कस किये हुए एक प्याज बारी कटा हुआ, स्वात के हिसाब से नमक, एक चमच रेट चिली फ्लेक्स, एक चमच छोटे टुगडों में कटा हुआ ताजा हरा धनिया, चार चमच कॉन फ्लो या चावल का आटा, दो चमच पावभजी मसाला और थोड़ा सा तेल तो चलिए, बहुत ही डिलिशियस और बहुत ही चटपटा नाश्ता बनाना शुरू करते हैं, इसके लिए सबसे पहले एक कडाही में पानी डाल कर उबालाने दीजिए अब इसमें इस तरह से थोड़ी-थोड़ी सूजी डालते हुए, लगातार चलाते हुए, मिक्स करते जाईए, जिस तरह मैं यहाँ वीडियो में बता रही हूँ ऐसा करने से सूजी में गुठले नहीं पड़ेंगे जब सूजी पानी सोख ले, तब इसमें कड्डू कस किये हुए आलू, बारिक कटे हुए प्याज, नमाक, चिली फ्लेक्स और बारिक कटा हुआ हरा धनिया डाल कर सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और गैस बंद कर दीजिए गैस बंद करने के बाद सूजी के इस गोल को इतना ठंडा होने दीजिए कि आप इसे आराम से छू सकें क्योंकि हम इसके टिक्की बनाईए ये देखिए, थोड़ी देर में ही इतना ठंडा हो गया है कि अब मैं इसे आराम से छू सकती हूँ तब इसे एक बड़े प्याले में डाल कर इसमें कॉन्फलॉ या चावल का आटा जो भी आपके पास हो उसकी लगबग चार चमस डालिए और इसे चटपटा टेस्ट देने के लिए इसमें डालिए पावभजी मसाला अब अपने हाथ में इस तरह से थोड़ा सा तेल लगाकर इस पूरे मिक्स्चर को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसकी गोल-गोल टिकिया बनाएंगे जैसे आलू की टिक्की होती है ठीक वैसे ही गोल-गोल टिकिया इनका साइज आप अपने इच्छा के हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं आलू की तिक्या की तरह ही इनको भी हम शेलो फ्राइ करेंगे जिसके लिए एक पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाल कर गर्म होने रख दिया है बस अब इनको लो फ्राइम पर दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगी ये देखिए इग्दम क्रिस्पी टिक्या सिक्कर तयार हो गई है आप ये डिलिशियस, चटपटे और अनोखे सूजी टिक्का कबाब, धनिय की चटनी और टमाटर सॉस के सब गर्मा गर्म सर्व कीजिए और मेरी ऐसी ही मज़दार रेसिपीज देखते रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए प्रेंट्स ऐसे ही नए नए स्वाद वाली मज़दार रेसिपीज देखने के लिए यहाँ क्लिक कीजिए का जो आगो यहाँ के लिए रहाँ के लिए वाली मज़दार रेसिजए